Good afternoon ninth class. कैसे हो बच्चों? काम सही चल रहा है? क्योंकि हम लोग लगातार आपको काम देते जा रहे हैं और अब आपके काम की चेकिंग भी शुरू होने वाली है। तो जिस तरीके से आप काम कर रहे हो, अब आपके बारे में जानकारी भी मिल जाएगी। पर इतना ज़रूर याद रखिए कि आप जितना नियमित रूप से काम करते चले जाएँगे, उतना ही आसान होगा आप लोगों को हर बात को समझकर पढ़ना भी। आज जिस विषय पर हम लोग ज्ञान प्राप्त करने जा रहे हैं या जिस विषय की जानकारी लेने जा रहे हैं, वो पाठ का नाम है रहीम। और रहीम दास के बारे में आप लोग जानते हैं कि रहीम दास दोहे लिखते थे। रहीम दास ने बहुत सारे दोहे लिखे हैं जो नीति परक दोहे हैं। नीति प र क क नीति परक दोहे यानी कि नीति के दोहे यानी नैतिक नियमों पर आधारित दोहे। वो दोहे जो मानवीयता सिखाते हैं, संसार में रहना सिखाते हैं, इसके अलावा संसार में व्यवहार के महत्व को समझाते हैं। इंसान को किस तरह से होना चाहिए और इंसान को किन गुणों के कारण पसंद किया जाता है और किन दुर्गुणों के कारण नापसंद किया जाता है, ये सब उन्होंने अपने अलग-अलग दोहों में अलग-अलग तरीके से बताने का प्रयास किया है। रहीम दास जो थे वो असलियत में अकबर के दरबारी कवि माने जाते हैं। वो अकबर के नौ रत्नों में से एक रत्न थे, यानी एक ऐसा मुख्य इंसान, एक ऐसा मुख्य कवि जिसके बराबर दूसरा कोई और नहीं हो सकता। रत्न वही होता है ना जिसके, जिसकी नकल नहीं हो सकती। जैसे हीरा, तो हीरा एक ही होता है, नकली हीरे हो सकते हैं लेकिन असली हीरा तो एक ही होगा ना। ऐसे अगर हम कहते हैं कि वो अकबर के दरबारी कवि थे और उनके नौ रत्नों में से एक रत्न थे, तो समझ लो कि उनके जैसा पोएट और कोई नहीं था, उनके जैसा कवि कोई और नहीं था, उनके जैसा नीति परक बातें बताने वाला कोई नहीं था। अकबर के दरबारी कवियों में एक ही नाम है जो है रहीम दास। ठीक है, रहीम दास ने अपने दोहों में ब्रज भाषा और अवधी भाषा का प्रयोग किया है। उस समय जो भारत में भाषाएँ चलती थी वो भाषाएँ थी ब्रज भाषा और अवधी भाषा। तो रहीम ने दोनों ही भाषाओं का प्रयोग किया है।
और उनके दोहे जो हैं मनुष्य जीवन के लिए उपयोगी हैं। एक दो दोहों पर हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं, आपस में बातचीत कर लेते हैं, आप लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा कि वो कितनी सरल भाषा में किस तरीके से अपने पाठकों को संदेश देने में सफल रहे हैं। एक दोहा उन्होंने लिखा है, रहीमन धागा प्रेम का, मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना मिले मिले गांठ पड़ जाए। रहीमन धागा प्रेम का, मत तोड़ो चटकाए। रहीम दास जी कहते हैं, प्रेम के संबंधों को एक झटके में ख़त्म मत करो, धागे को तोड़कर दो टुकड़ों में विभाजित मत करो। उसी तरह से मनुष्य के संबंधों को झटका देकर तोड़ने की कोशिश मत करो, टूटे से फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए। टूटे अगर ये प्रेम संबंध टूट जाते हैं तो फिर ये दोबारा पहले की तरह नहीं बनते। अगर फिर भी कोई मन मुटाव ख़त्म होने के बाद समझौता हो जाए तो भी मन में कोई ना कोई शिकायत रह जाती है। बिल्कुल उसी तरह से जैसे टूटे हुए धागे को जोड़ने के लिए जब उसे धागे को सिरों से मिलाया जाता है तो उनमें गांठ पड़ जाती है, गांठ के बिना वो जुड़ नहीं सकता। तो बच्चों और भी बहुत सारे दोहे हैं, जैसे उन्होंने व्यवहार के बारे में बताया है कि जब हम दुखी होते हैं ना, हम सहारे ढूँढने लगते हैं, किसको हम अपना दुख सुनाएँ, कौन हमें सहानुभूति प्रकट करेगा। तो वो कहते हैं कि नहीं, दूसरों के सामने कभी भी अपना दुखड़ा मत रो, क्योंकि तुम्हारा दुख सुनकर कोई दुखी नहीं होगा, बल्कि तुम्हारे दुख का लोग मजाक उड़ाएँगे और तुम पर हंसेंगे। इसलिए अपने दुख को अपने ही मन में छिपा कर रखो। पानी के महत्व का वर्णन करते हुए वो बहुत सुंदर उदाहरण दिया उन्होंने कि पानी को संभाल कर रखना चाहिए। और पानी के तीन अर्थ बताए। एक अर्थ बताया उन्होंने, पानी का मतलब चमक होता है। एक पानी का अर्थ उन्होंने बताया जो कि चूरन खाने के लिए पानी लिया जाता है, पीने वाला पानी। और एक पानी का अर्थ उन्होंने इज्जत बताया है। और तीन शब्द को एक ही पानी शब्द के द्वारा, तीन बातों को एक ही पानी शब्द के द्वारा व्यक्त किया है, प्रकट किया है। देखो जैसे वो कहते हैं, रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानुष चून। रहीमन पानी राखिए, रहीम दास जी कहते हैं पानी की संभाल बहुत ज़रूरी है। आप लोग स्लोगन भी लिखते हो सेव वाटर, है ना? तो पानी की संभाल बहुत ज़रूरी है। बिन पानी गए न उबरे मोती मानुष चून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। अगर पानी चला गया तो फिर इन तीन चीज़ों की कोई कीमत नहीं रहती, कोई इन चीज़ों का महत्व नहीं रहता। अगर मोती के ऊपर से चमक निकल जाए तो मोती की वैल्यू कम हो जाती है, मोती की कीमत, उसका मूल्यांकन कम हो जाता है। अगर चूना घोलने के लिए या चूरन खाने के लिए पानी ना हो तो चूरन का या चूने का भी कोई महत्व नहीं रहता। इसी तरह से मनुष्य को पानी की आवश्यकता है, मनुष्य में इज्जत होनी चाहिए। जिस मनुष्य में इज्जत नहीं है, जिस मनुष्य की इज्जत नहीं है, उस मनुष्य का कोई भी आदर नहीं करता। तो पानी गए न उबरे मोती मानुष चून, इज्जत चले जाने पर, चमक चले जाने पर या पानी ना होने पर कोई भी उन्नति नहीं कर सकता, कोई भी समाज में नहीं रह सकता। रहीम दास ने अपने अनुभवों को आधार बनाकर ही दोहे लिखे हैं और इन दोहों के पीछे उनका अपना जीवन भर का अनुभव छिपा हुआ है और सारे अनुभव जो हैं वो मानव मात्र के लिए उपयोगी सिद्ध होते हैं, क्योंकि वह नीति परक दोहे हैं और नीति परक दोहे होने के कारण हर एक मनुष्य के लिए आवश्यक हैं। आप लोगों से बहुत ज़रूरी बात करनी है कि जब आप कविता के प्रश्न कर रहे हैं, अभी नाइन्थ क्लास में हम लोगों की मुलाकात नहीं हो पाई तो हम सही ढंग से बात भी नहीं कर पाए, अच्छे ढंग से आमने सामने नहीं हो पाए, लेकिन फिर भी आप लोगों को बता दूँ कि इस पाठ या काव्य भाग, टोटल काव्य भाग जितनी भी कविताएँ हैं उनमें से आपको थ्री थ्री मार्क्स के थ्री क्वेश्चन आएँगे। Three into three equal to nine, three three marks के क्वेश्चन आएँगे। और इसके बाद जो एक क्वेश्चन आएगा निबंधात्मक प्रश्नों का, जो five into one equal to five, यानी कि आप लोग ये समझ लीजिए कि आपको दो तरह के प्रश्न आने वाले हैं। निबंधात्मक प्रश्न एक आएगा और लघु प्रश्न तीन आएँगे। यहाँ पर जब आप लोग लिखने जा रहे हैं इस पाठ के दोहों के से संबंधित प्रश्नों के उत्तर, तो जो लघु प्रश्न है और भाव स्पष्ट करो या कुछ इस तरह के जो भी प्रश्न आप देख रहे हो वो सब थ्री मार्क्स के हैं। और इसके बाद भाषा शैली से संबंधित या विशेषताओं से संबंधित या सार से संबंधित जो भी प्रश्न दिया जाएगा या केंद्रीय भाव लिखने के लिए दिया जाएगा तो समझ लीजिए वो निबंधात्मक प्रश्न है।
उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात समझ में आती होगी। अगर आपको मेरी बात समझ में नहीं आती है या कहीं पर कुछ डाउट रह जाते हैं, कोई संदेह पैदा होता है, तो फ़ोन नंबर आपको दिए हुए हैं, आप हमसे कभी भी किसी भी समय बात कर सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद।